नमस्ते, कैसे हो आप लोग? एक मैं ये इनर लेके आई हूँ। छोटी बच्ची, छोटी क्या है तो सात साल की, लेकिन ये आठ, नौ नौ, दस साल तक बच्चे को आ जाएगा। तो देखो ये स्ट्रेचेबल है, देखो, ये इलास्टिक टाइप का देखो, इस तरीके से। तो इसमें मैंने चौदह इंच तो इसकी लंबाई बनाई है, चौदह इंच बनाई और ऊपर मैंने इसका सात इंच बनाया। मुड्डे से ये जो मैंने ये बगल घटाया, इसके बाद मैंने मुड्डा सात इंच बनाया। इसमें डाले हैं मैंने बयानवे फंदे डाले हैं कि थोड़ा बच्चा हेल्दी है तो इसलिए थोड़ा सा खुला सही रहता है। वैसे तो ये खींच के देखो बड़ा हो जाता है ऐसे। अरे कहीं कहीं थोड़ी दूर दूर पे ये मोड़ डाले हैं, सिर्फ आगे वाले पेज में डाले, पीछे नहीं डाला है। तो मैंने 92 पीछे 92 आगे, ठीक है, दोनों तरफ मैंने बयानवे बयानवे फंदे डाले हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे ये मैंने बता दिया चौदह इंच मैंने लंबाई बनाई। फिर मैंने इसमें क्या होता है कि जब ये ऐसे बिना बॉर्डर वाला बनाओ तो पहनो तो ऊपर खिसकता है, तो खाली दो लाइन क्रोशे की मार दी कि ताकि स्वेटर ऊपर ना खींचे, ये अंदर से इनर पहनने वाला है कि नहीं तो ये फिर अगर बिना बॉर्डर का होता तो जितनी बार हाथ ऊपर करो तो ये चीज़ें ऊपर खिसक जाता है। मैंने चौदह इंच बनाई थी तो अभी मेरा पंद्रह इंच है, क्योंकि मैंने दो लाइन क्रोशे की बनाई थी इसमें, तो इसलिए ये देखो ये ये पंद्रह इंच मेरी लंबाई आ रही है, ताकि बच्चा पहने तो थोड़ा एकदम से ऊपर ना जाए, क्योंकि बच्चे जिसके लिए बनाए वो काफ़ी हेल्दी भी है और थोड़ा सा लंबी है बच्ची, तो स्वेटर ऊपर जा सकता है, इसलिए इसमें दो लाइन क्रोशिया मारी है नीचे। ऐसी मैंने मुड्डे में भी थोड़ा सा इसको टच देने के लिए कि थोड़ा अच्छा सा लगे, तो एक लाइन ये एक लेस बना दी, जोड़ने के बाद सिलाई करने के बाद लेस ही बना दी इसमें। ऐसे ही मैंने थोड़ा सा गले में भी बना दिया, दोनों बगल में बना दिया, कि गले में भी लेस बना दी थोड़ा सा। वैसे तो नहीं भी बनाओ तो चलता है, क्योंकि घटाई इस तरीके से होती है कि कोई फंदा इसका टेढ़ा मेढ़ा नहीं घटता है। यहाँ से यहाँ तक तो मैंने देखो चौदह इंच बनाई। इसके बाद मैंने घटाई कैसे करी, पहले मैंने दो सीधे बनाए, तीसरे फंदे पे मैंने दो का एक करा, इधर से भी ऐसे ही करा, पहले दो फंदे सीधे बना लिए, फिर दो का एक कर दिया।
दो बारी मैंने दो का एक करा, इधर इधर पहले दो का एक करा, इधर भी दो दो का एक करा, फिर दूसरी बारी भी इधर भी दो का एक, इधर दो का एक। फिर मैंने उल्टी साइड से भी थोड़ी सी देर तक, यहाँ तक क्योंकि पीछे से भी दो का एक करा है, आगे से भी दो का एक, पीछे से भी दो का एक, थोड़ी सी देर तक करा है, ज़्यादा नहीं ज़्यादा नहीं घटाने थे। फिर बीच में मेरे जो फंदे रह गए, मैंने इसमें चौदह चौदह फंदे रखे हैं। चौदह फंदे मैंने कंधे के लिए रखे हैं, देखो, कंधे की जो पट्टी बननी थी। तो तीन मैंने इधर सीधा कर दिए, तीन मैंने इधर कर दिए। छः फंदे मेरे ही सीधा हो गए, क्योंकि जो इधर से मेरा दो दो फंदे पहले सीधे जा रही थी और जिसमें मैं घटा रही थी तो उस पर भी मैंने फिर वो फंदा मेरा सीधा आ रहा था तो तीन मैंने इधर कर दिया कि थोड़ी लेस सी बन जाएगी। और उतना ही मैंने इधर को भी कर दिया, तीन। बाकी मैंने मेरे टोटल ये चौदह फंदे हैं। तो चौदह फंदे बाकी मैंने उल्टा बना लिया, दोनों साइड से उल्टा उल्टा बना लिया। फिर ये गला घटाया, थोड़ी इसकी जैसी गहराई हो गई तो पीछे वाले की भी थोड़ी सी घटाई ताकि बच्चा कुछ भी पहने बाहर से तो अंदर की समीज न दिखे उसकी तो गला उसका चौड़ा सा आ जाएगा फिर इस तरीके से देखो, काफ़ी बड़ा है ये। ये घटाई के बाद जितने भी फंदे आप लोगों के रहते हैं, देखो ये तो थोड़ा बड़ा है, छोटे बच्चे का भी बना रही हूँ, उसका भी बताती हूँ। तो यहाँ कम आएँगे फंदे फिर छोटे बच्चे के, लेकिन जितने थे मैंने सब ये पहले घटाए, पहले बीच में घटाए तो इधर मैंने चौदह के अलावा तीन, दो, एक इतने फंदे और रखे थे इधर भी, कि चौदह के अलावा तीन मुझे घटाने थे, तीन, फिर दो, फिर एक, इस तरीके से गोलाई करिए। इस तरीके से फिर इतने इतने फंदे मैंने पहले रख लिए। तो चौदह, पहले मैंने बीस बीस फंदे रख लिए थे इधर को, जिसके बाद मुझे चौदह इधर रखने थे, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, छः फंदे मुझे और घटाने थे। तो मैंने छः फंदे इधर एक्स्ट्रा और रखे थे, इधर भी रखे थे, बाकी बीच में जितने भी आए थे वो मैंने थोड़े से ढीले ढीले हाथ से घटा दिए थे। पीछे भी मैंने ऐसे ही करा था, पीछे भी मैंने बिल्कुल उसी तरीके से करा था कि यहाँ पे मैंने बीस फंदे इधर रख लिए थे, बीस इधर रख लिए थे, फिर तीन दो एक करके ये भी घटाया, क्योंकि इस थोड़ा पीछे का गला मैंने थोड़ा ऊंचे पे घटाया। वैसे बराबर पे घटा सकते हो, लेकिन बच्चे का है तो ज़्यादा नीचे चला जाता है तो फिर अच्छा नहीं लगता है। तो इस तरीके से ये इनर बन गया। आप भी बना सकते हो, कितने भी बड़े बच्चे का बन सकता है इनर, और बड़ों का भी बन सकता है जो अंदर से पहन लेते हैं, जिनको चुभता नहीं। वैसे तो ये ऊन वर्धमान उसकी है, वो स्वाल मैक्रम मैक्रो की है, लेकिन बड़ी सॉफ्ट सी है तो अच्छी लग रही है एकदम से।
और चौड़ाई तो काफ़ी है इसकी, देखो। इस तरीके से ये डिज़ाइन भी डाल दिया आगे। पीछे नहीं डाला क्योंकि जल्दी जल्दी हो रहा था, सबको जल्दी चाहिए स्वेटर। तो ये किसी का बनाया मैंने। तो इस तरीके से ये दो सीधा, दो उल्टा बनाया, ठीक है? दो सीधा, दो उल्टा, दोनों तरफ़ से ऐसी गया। आगे में बस खाली दूर दूर कहीं कहीं ये फंदा जो बांधने वाला होता है, ये छः फंदे का जो होता है, ये इस तरीके से बाँध दिया था। बस ज़्यादा कुछ नहीं था। तो मैं अभी छोटे बच्चे का बना रही हूँ, वो दिखाती हूँ मैं, ठीक है? अब ये बना रही हूँ मैं दो महीने की बच्ची का। तो ये भी इनर बन रहा है। देखो, अब यहाँ पे मैंने साढ़े पाँच इंच के करीब मैंने लंबाई बनाई, वैसे छः बनती, लेकिन थोड़ा गलती से साढ़े पाँच ही ऐसी हो गया। छः के ही करीब है, थोड़ा सा खिंचता भी है ऊन, देखो, यहाँ से। मैंने इसमें डाले हैं एक सौ दस फंदे, क्योंकि ये बेबी ऊल है। ये बड़ी पतली सी है, दस नंबर की सिलाई से बना रही हूँ। ये मैंने नौ नंबर की सिलाई से बनाया, हरा वाला। और ये पीच कलर मैंने दस नंबर से बना रही हूँ, क्योंकि पतली ऊन है ये, बच्चों की ऊन जो होती है वही है ये, बेबी ऊल। इसमें मैंने 110 फंदे डाले, एक साथ बनाया, फिर मैंने यहाँ आधे आधे कर दे ऊपर जाके। अब मैंने इसमें मुड्डों में नौ नौ फंदे मैंने ये रखे हुए हैं बॉर्डर के लिए। कोई इधर कोई घटाई नहीं हुई, यहीं से वापस हो गई, घटाई हुई है यहाँ पे। एक फंदा सीधा बुनने के बाद दो का एक इधर से भी करा, एक फंदा सीधा बुनने के बाद दो का एक इधर से भी करा। अब मैंने यहाँ तक आठ फंदे मेरे इधर घट गए, आठ ही फंदे मेरे इधर को घट गए। अब मैं यहाँ पे सारे फंदे अब उल्टे बनाऊँगी, थोड़ा गले का बॉर्डर के लिए उल्टे बनाऊँगी। ये मेरा बॉर्डर बन रहा है दोनों तरफ़ से, ये लुप्पी बनेगी इस तरीके की, इस तरीके की लुप्पी बनेगी ये। तो इसमें बना रही हूँ मैं अभी। तो मैं इसको ज़रा पहले बना लेती हूँ गले का बॉर्डर, फिर घटाती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। अब मैंने चार लाइन बना ली यहाँ पे बॉर्डर की, ठीक है? एक, दो, तीन, चार चार गांठ बना ली। अब ये मेरे यहाँ जब मैंने घटा रही थी तो सीधा फंदा था तो मैं यहाँ ये पट्टी के लिए सीधा जो ये बनेगा, इसके लिए सीधा फंदा ही रखूँगी, बाकी मैं यहाँ से घटाना शुरू करूँगी। बहुत टाइट भी नहीं घटाना, बहुत ढीला भी नहीं घटाना, सीधा घटाना था मुझे, सीधा करके घटाना था ताकि उसकी किनारी सही से आए।
ये गले का बॉर्डर हो गया। क्योंकि छोटा छोटा स्वेटर है तो बॉर्डर बनाने की ज़रूरत नहीं होती फिर इनमें। ये इसी तरीके से इनका बॉर्डर दोनों तरफ़। ज़्यादा से ज़्यादा आपको थोड़ा सा सजाना है तो क्रोशिया की लेस बना लो, नहीं तो ऐसी भी छोटे बच्चे का सही रहता है। आप दूसरे धागे से लेस भी बना सकते हो, दूसरा कोई और धागा लगा सकते हो जो इसमें मैच हो जाएगा। जो फंदे मेरे बीच में थे वो मैंने सारे घटा लिए। नौ फंदे मैंने इधर रख लिए, नौ फंदे मैंने इस साइड रख लिए, आठ फंदे मेरे यहाँ घटे, आठ फंदे मेरे इधर घटे। तो अब 110 में से लगा लो। अब जो भी बचे हैं मेरे तो वो मैंने बीच में घटा लिए। तो ये गला, गले की घटाई हो गई है। अब मैं यहाँ पे इस फंदे को सीधा रखूँगी और बाकी मैं ये पट्टी के उल्टे बनाऊँगी और किनारे में भी मैं सीधा रखूँगी ताकि उसकी किनारी सही आए। अब इसकी बेल्ट बना लेती हूँ ऊपर तक पहले दोनों कंधों की, फिर पीछे का, फिर दूसरा पल्ला बनाऊँगी। तो दूसरे का भी मैं क्या करूँगी कि थोड़ा सा इससे ऊंचा घटाई करूँगी ताकि दोनों या तो बराबर पे भी कर लो तो छोटे बच्चे का दोनों तरफ पहनने वाला हो जाता है। देखो ये गले की घटाई हो गई। अब मैं इसकी बेल्ट बना लेती हूँ दोनों तरफ से, ये उल्टा उल्टा बनाना है। अब ये मैं बनाऊंगी टोटल पाँच, साढ़े चार, पाँच इंच के तक बनाऊंगी। तो देखती हूँ मैं अभी बना के कि कितने इंच पे मैंने बंद करा है। ये देखो मैंने बना लिया, दोनों बॉर्डर बना लिए साइड के। ये मैंने 26 लाइन बनाई यहाँ से, ये मुड्डे से जहाँ से मैंने अलग अलग करा है। तो 26 गांठ है ये, ठीक है, तेरह दूना छब्बीस, और ये भी 26 है। ये दोनों मैंने बराबर कर दिया। अब मैं पीछे के पल्ले में क्या करूँगी कि थोड़े से फंदे ये घटाऊंगी, उसके बाद मैं अपना प्लेन बना के ले जाऊंगी और मैं इसमें लुपी नहीं बनाऊंगी, इन्हीं को पीछे जोड़ूंगी। वैसे तो ये सॉफ्ट ऊन है, बहुत सॉफ्ट ऊन है, बच्चे की गर्दन में नहीं चुभेगा, तो इसलिए मैं इसकी घटाई नहीं करूँगी, खाली बॉर्डर बना दूँगी और उसके बाद इसके साथ जोड़ दूँगी, तो मेरा हाफ स्वेटर तैयार हो जाएगा। अब मैं इसका धागा तोड़ के और इधर लगाती हूँ। तो देखो ये छोटे से बच्चा आराम से पहन सकता है इस सीज़न में, क्योंकि छोटे बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी है हाफ़ स्वेटर। और मैं आगे और स्वेटर बनाऊंगी, देखो, और बनाने हैं मुझे हाफ़ स्वेटर हैं बच्चों की। तो देखती हूँ नए नए डिज़ाइन कुछ लेके आती हूँ, आप लोगों से शेयर करती हूँ। इस समय हाफ़ स्वेटरों की बहुत सख्त ज़रूरत है छोटे बच्चों के लिए। तो आप लोग बनाना चाहोगे तो मैं नए नए डिज़ाइन लाऊंगी, अगली वीडियो में भी लाऊंगी। अब इसको मैं इसके साथ बुन के जोड़ दूंगी यहाँ पे। अब मैंने यहाँ पे डाल दिए, देखो ये अपने नौ फंदे कर दिए मैंने बॉर्डर के, ठीक है। अब हमने क्या करना है, देखो ये फंदा यूँ चेंज करना है और दो का एक कर दिया। अब जो फंदा जैसा है वैसे ही बुनना है। अब एक बचा था उल्टा, एक बना लिया, क्योंकि दो सीधा दो उल्टे का ही है ये भी। ये भी सारा दो सीधा दो उल्टे में स्ट्रेचेबल होता है, इसलिए ज़्यादातर यही बनता है। अब यहाँ तक मैं जहाँ पे मैंने घटाने हैं मेरे नौ फंदों के बाद इधर, तो यहाँ पे जब आएगा फिर यहाँ पे भी हमने फंदा घटाना है। तो नौ फंदे मैंने बॉर्डर के रख देने हैं। बाकी जब तक हमारी घटाई होती है तब तक हमने दो सीधा दो उल्टा करके ले जाना है। जो फंदा जैसा है वो फंदा वैसे ही बुनना है। अब देखो, अब ये दो दो चार, दो छः, सात, आठ, नौ, नौ फंदे हमने बॉर्डर के रखने हैं। उसके बाद हमने पहले, उससे पहले हमने दो का एक कर देना है। दो का एक कर दिया, ये फंदा मेरा सीधा जाएगा, जो मैंने इसमें भी रखा है सीधा, ये किनारे के लिए सीधा जाएगा ये फंदा। अब मैं ये उल्टे बना लूँ और सबसे लास्ट का फंदा फिर मैं सीधा बनाऊंगी। ये मैंने किनारी लेनी है तो इसलिए मैंने ये सीधा बना लिया। अब उल्टी सिलाई में मैंने कोई घटाई नहीं करनी है, अपना वो जो फंदा जैसा है वो ऐसे ही बनाना है, दो सीधा दो उल्टा। जो उल्टे हैं ये पहले उल्टे बना लो, फिर दो सीधा दो उल्टा बनाना है पूरा। अब फिर ये इधर घटाई का आ गया, देखो फिर मेरे ये नौ फंदे बन गए। पीछे से भी उल्टा बनाना है, आगे से भी उल्टा बनाना, ताकि दोनों तरफ से बॉर्डर जैसा लगेगा उल्टे उल्टे का। अभी मेरे नौ हो गए, फिर फंदा पलटाया, फिर दो का एक करना है इधर से। फिर जो फंदा जैसा दिख रहा है वो वैसे ही बनाना है यहाँ तक, जहाँ तक हमने घटा घटाई वाला फंदा आएगा, जहाँ तक हमारा बॉर्डर से पहले जो हम ये साइड की फीतियाँ बना रहे हैं। इसी तरीके से ही है, मैं आठ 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 फंदे दोनों साइड घटाऊंगी, सोलह फंदे घटाऊंगी, क्योंकि सोलह मैंने इसमें भी घटाए तो इसमें भी मैं सोलह फंदे घटाऊंगी।
अब मेरे फंदे घट गए हैं, देखो। आठ फंदे मेरे इधर घट गए, आठ फंदे मेरे इधर घट गए। अब मेरे यहाँ पे बीच में अठारह उन्नीस फंदे बीच में रह रहे हैं और नौ नौ फंदे मेरे ये रह रहे हैं। तो ये तो मैं पट्टी ऐसी ले जाऊँगी, इसका मैं क्या करूँगी अभी, यहाँ पे मुझे उल्टा नहीं बनाऊँगी क्योंकि मैंने पूरा ऊपर तक ले जाना है पीछे का पल्ला। ऐसा बॉर्डर मैं बाद में बनाऊँगी सबसे ऊपर जाके, ठीक है। इसमें क्या करूँगी मैं, आगे से तो मैं दो सीधा दो उल्टा ले जाऊँगी, लेकिन पीछे से मैं पूरी उल्टी लाइन ले आऊँगी ताकि ये ज़्यादा स्ट्रेचेबल ना हो ऊपर। और जब हम ये दो सीधा, जब हम ये घटाई कर रहे थे दो का एक, तो उसके बाद एक फंदा कम होता है, तो जो फंदा जैसा दिखता है वैसे बुनना है। जैसे एक ही रह गया उल्टा, एक घट गया तो वो एक ही बनाना है उल्टा, दोनों तरफ से उसी तरीके से बनाना है, जो जैसा दिखता है वैसे ही बनाना है, तो तब ये स्ट्रेचेबल टाइप का ये चला जाता है ऊपर तक। अब मैं इसमें क्या करूँगी, ये मैं नौ फंदे तो अपने बॉर्डर के इधर बनाऊँगी, नौ इधर बनाऊँगी, इनको मैं दो सीधा दो उल्टा ही ले जाऊँगी। पीछे से मैं सारे उल्टे बना के लाऊँगी, पीछे से नहीं लाऊँगी मैं दो सीधा दो उल्टा करके। तो मैं पहले इसको यहाँ तक बना लेती हूँ, यहाँ तक जब मेरा आ जाएगा तो फिर मैं इसमें तीन चार लाइन ही उल्टी बना लूँगी, बॉर्डर बना दूँगी, ये गले का बॉर्डर बना दूँगी पीछे, फिर इन दोनों को जोड़ दूँगी। देखो बन गया ये, ठीक है। पीछे मैंने क्या करा था ये कि ये ज़्यादा स्ट्रेचेबल हो रहा था, इसलिए थोड़ा सा बच्चे का कंधा पीछे ठंड ना लगे कंधों में, तो इसलिए मैंने क्या करा, आगे से दो सीधा दो उल्टा बनाया और पीछे से पूरा उल्टा बना लिया, ताकि इससे स्ट्रेचेबल नहीं होता है। फिर इससे जैसे ये हो रहा है स्ट्रेचेबल, तो देखो ये खुला खुला सा लग रहा है, तो ऐसे भी बना सकते हो ऊपर को, ताकि कंधे आपके ज़्यादा ना मुड़े अंदर को। अब एक लाइन में क्रोशिया मार दूंगी तो बड़ा सा क्यूट सा स्वेटर बन गया। देखो अब फिनिशिंग करूँगी। अरे मुड्डों में मैंने छब्बीस छब्बीस गांठ बनाई थी ये, तो मैंने एक एक उधेड़ दी कि थोड़ा ज़्यादा लंबा हो रहा था मुड्डा, तो इतना बड़ा तो काफ़ी होता है बच्चे का। तभी क्रोशे की लाइन मारूंगी तो बड़ा क्यूट सा दिखेगा स्वेटर। अभी और स्वेटरें भी बनानी है मैंने, हाफ स्वेटर। तो देखो कुछ खुली बनाऊंगी, कुछ बंद बनाऊंगी, नए नए डिजाइन देखती हूँ क्या क्या बना पाती हूँ। Thank you, like share ज़रूर करना। अगर सब्सक्राइब नहीं करा होगा तो एक बार ही ज़रा वीडियो देखते देखते सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you. बस इसका ये है कि पीछे से देखो उल्टा वो उल्टा बना दिया पूरा, जैसे ये उल्टा बनाया पूरी सिलाई उल्टी, आगे से दो सीधा दो उल्टा बना दिया ताकि हमारा डिजाइन भी ना टूटे और ज़्यादा स्ट्रेचेबल भी ना हो। फिर मैंने ऊपर जाके कंधों के पास, गर्दन के पास देखो चार सिलाई जैसे मैंने यहाँ पे बनाया उल्टा उल्टा चार धारी, तो चार धारी इसमें भी बना लिया, आठ सिलाई हो गई। तो दोनों तरफ बॉर्डर भी हो गया और एक लाइन क्रोशे की मार दूंगी तो नहीं भी लगेगा तो भी चलेगा, लेकिन लगा देती हूँ कि थोड़ा अच्छा लगता है। थोड़ा सा स्वेटर प्यारा सा लगता है, देखो इस तरीके से। थोड़ा फिनिशिंग कर लेती हूँ पहले। ये आराम से इस सीज़न में बड़ा आराम से बच्चा पहन पाता है। Thank you.